हमने स्टार्ट किया था अज देखेंगे इसका लेक्चर 5 लेक्चर 5 में बायो टेखनोलोजी के अंदर एक सब टॉपिक आता है यूमन हेल्थ बहुत सारी काफी सारी इंट्रेस्टिंग चीज़े इसमें बता रखिए और यूमन हेल्थ का पेज 93-94 पे आने वाला पार्ट हम सब्सक्राइब करना तो चले शुरू करते हैं अब यूमन हेल्थ में दो इंपॉर्टन्ट चीज़े होती हैं कितनी दो नंबर वन इस डाइगनोसिस मतलब मान लो एक दिन सुबह उठकर मुझे अलग-अलग फिलिंग आने लगी मेरा पेट दुख रहा है जुलाब हो रख रहा है आख में खुजली आ पीवर आ रहा है तो यह सारे सिंटमस लेकर मैं दॉक्टर के पास रहा है फिर दोक्टर ने टेस्टीं करी चेख अप किया अलग-अलग टेस्ट होते हैं वह सब किया एंड डॉक्टर ने पता लगाया कि मुझे कौन सी बीमारी हुई हैई डॉक ट्रीटमेंट करेगा तो वो जो डॉक्टर है मुझे वो अलग-अलग गुलिया अलग-अलग मेडिसिन्स सिरप यह सब मुझे वो प्रिस्क्राइब करके लिख कर देगा तो यहां पर दो बाते हुई पहले किया हमने डाइगनोसिस बीमारी का पता लगाया फिर उसकी एस्पेक्ट मतलब पर्ट ऑफ देउमन हेल्थ मेनेजमेंट सिस्टम सिंपल आ न तो इसमें बायो टेकनोलोजी का क्या काम है क्या हाथ है सुनों अब वेरियस मेडिसिन्स आर यूज़्ट फॉर ट्रीटमेंट ऑफ डिसिस अलग-अलग-अलग टाइट की डिसीज होती हैं उनको treat करने के लिए अलग-अलग medicines भी होती हैं उसमें से बहुत सारी medicines बायो technology से बनाई जाती हैं for example हमें पता है कि hormone insulin it is used in the treatment of diabetes क्या होता है diabetes blood में glucose का level sugar का level बढ़ जाता है तो उसको treat करने के लिए क्या और नहीं है treat करने के लिए हम insulin के injection देते हैं shots देते हैं अब बहुत सालों पहले की बात है बहुत सालों पहले की बात है insulin was collected from the pancreas of horses dead horses मरे होए आपको पता है pancreas में insulin बनता है pancreas के अंदर beta cells होते हैं आपको बता था ये beta cells insulin produce करते हैं तो पहले के जमाने में मरे हुए horses के घोडे के pancreas से insulin निकाल कर collect करके patients को दिया जाता था उसके side effects भी होते थे human insulin इंसान का insulin अलग होता है थोड़ा animal का insulin अलग होता है तो यहाँ पर side effects भी होते थे problems होते थे not only घोड़ा actually guy and ducker pig इनके भी pancreas से insulin निकाल करके इंसानों को दिया जाता था लेकिन आप ऐसा करने की जरूरत है क्या बिल्कुल भी नहीं अब हमारे पास biotechnology है so nowadays due to biotechnology insulin is prepared with the help of bacteria ये कहानी मैंने lecture 3 में बताई है अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो यहीं कहीं उपर आ जाएगा देख लेना बहुत अच्छा लेक्चर था बहुत अच्छे से मैंने बताया था एक bacteria था E. coli Ashericia coli उसको हमने modify किया genetically modified किया और फिर वो बैक्टेरिया मुझे इंसुलिन बना कर देता है और वो insulin मैं बाटली में भरके बेच सकता हूं तो अभी जो insulin मार्केट में available है वो बायो टेक्नलोजी से बनाया जाता है घोड़े गाए डुक्कर उनके पैंक्रियास से नहीं निकाला जाते हैं ठीक है कूल एंड इसी तरह से बायो टेकनलोजी से हम बहुत सारे वैक्सीन और एंटिवाटिक्स भी बना सकते हैं अब हम आज के लिक्चर में वैक्सीन को पकड़के उनको विस्तार में पढ़ने वाले चली थोड़ा आगे चलते हैं एक वैक्सिन किस तरह से काम करता है आपको पहले यह समझना पड़ेगा कि आपके बॉडी का इम्म्यून सिस्टम नैचरल जो डिफेंस होता है बॉडी का वो किस तरह काम करता है फिर आपको वैक्सिन समझेगा तो story time, चले कहानी बताता हूँ, अब मालो ये एक pathogen है, क्या है pathogen, क्या होता एक pathogen, any organism that can cause a disease, ऐसा कोई भी गंदा organism जो आपको बिमार बना सकता है, उसको हम बोलते है pathogen, for example, bacteria हो गया, virus हो गया, protozoa, parasite हो गया, कोई भी कोई भी गंदा organism जो आपको क्या करेगा, बिमार बनाए उसको हम बोलते है pathogen, ठीक है, अब जब कोई pathogen आपके अंदर आता है, आपकी body, आपकी immune system उसको directly identify नहीं कर सकती, तो कैसे पता चलेगा, सुनो, pathogen जो है न, उसके surface पे, ठीक है, उसके outer surface पे कुछ proteins होते हैं, ऐसे proteins होते हैं, कुछ, इनको हम बोलते हैं antigen, ठीक है, word याद इसको क्या बोलेंगे, antigen, what is antigen, protein present on the surface of the pathogen, आपकी body का immune system इस antigen को identify कर सकता है, आपके body के immune system के जो cell होते हैं, वो antigen को identify कर सकते हैं, पता चल जाता है कि कोई pathogen अंदर आया है, अब उसको मारना है, अब उसको पकड़ना है, चीक है, एक और बात, हर एक pathogen का antigen अलग होता है For example, मेरे अंदर coronavirus अगर आगया, तो coronavirus के उपर का जो antigen है वो बचहोगा या फिर फिर मेरे अंदर dengue का virus आगया, तो उसके उपर का antigen अलग होगा, एक बात भेजे में घुसा के लो, समझ गया? अच्छा, अब आपके बाड़ी में white blood cells होते हैं, आपको पता है WBCs, बहुत अलग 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 टाइप के WBC होते हैं, उसमें से एक WBC है, उसका नाम है B cell, चीक है? अब मुझे एक बात बताओ, आपके immune system ने antigen को identify किया, कि कौन सा antigen आया है? फिर ये information B cell के पास जाती है, and B cell antigen के हिसाब से एक protein produce करने लगता है, ऐसा Y shape का एक protein होता है, इस protein को हम बोलते हैं, antibody, ध्यान से सुनना, थोड़ा सा complicated topic है, antigen अलग होता है हर एक pathogen का, तो उसके हिसाब से हर एक pathogen का antibody भी अलग बनेगा, तो coronavirus अगर आता है, तो उसको fight करने के लिए antibody अलग होगी, डेंगी का virus आता है, डेंगी का virus आता है, तो उसको fight करने का antibody अलग होगा, बात समझो मेरे, pathogen अलग हैं, तो उनके लिए antibody अलग बनती है, antibody कौन बनाता है, B cell, B cell क्या है, एक type का white blood cell है, WBC है, यहां तक बात समझी, फिर यह antibody जाके antigen को चिपक जाता है, इस तरह से, एंड यह antibody, immune systems के बाकी cells को signal भेजेगा, कि यहां पर pathogen है, इसको पकड़ो, इसको मारो, एंड तब जाके यहां पर, एक बड़ा सा cell आता है, जिसको बोलते हैं, macrophage, what is a macrophage, it is also a type of WBC, यह भी एक type का white blood cell है, बहुत बड़ा होता है, इसके लिए उसका नाम कहा है, macro, macro मतलब बड़ा, यह macrophage आके pathogen को खा जाता है, निगल जाता है, पूर आपने अंदर ले लेता है, एंड फिर उस pathogen के उपर chemicals release करता है, कुछ enzymes release करता है, एंड pathogen को dissolve कर देता है, तोड देता है, ब्रेक कर देता है, इस तरह से आपकी body fight करती है एक बिमारी को, देखो, immune system का response is very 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 complicated, आपको जो मैंने अभी बताया, यह एकदम basic level का, एकदम basic level का explanation है, advanced जगर पढ़ना है तो आपको 12th में, medical में जाना पड़ेगा, वहीं पे सब समझ में आता है, यह एक basic बात समझ में आ गई, antigen के हिसाब से बनती है antibody, antibody आके pathogen को चिपक जाती है, फिर macrophage आता है, white blood cell और pathogen को खा जाता है, simple, इतना समझा, तो अब vaccine क्या होता है, समझते हैं, vaccine is the antigen containing material, vaccine जो दिया जाता है उसके अंदर antigen होता है, antigen वाला material होता है, जिससे क्या होगा, it will give me either permanent or temporary immunity, मतलब वो बिमारी या तो मुझे जिन्दगी भर कभी नहीं होगी, permanent immunity मिल जाएगी, या तो 6 माईने की, 1 साल की, 2 साल की temporary immunity मिलेगी, against that specific pathogen or the disease, simple भाशा में vaccine लेने से बिमारी के against permanent या temporary immunity मिलती है, लेकिन definition पढ़के आर मजा नहीं आया, फील नहीं आया, antigen containing material मतलब क्या, ध्यान से सुनना, बहुत सालों पहले की बात है, traditionally, vaccines were prepared with the help of pathogen, ये लोग क्या करते थे ना, pathogen जो होता है, उसको वो लोग heat करके, घरम करके, मार देते थे, या तो completely मार देते थे, या तो थोड़ा जिन्दा रखते थे, partially kill करते थे, या फिर कभी-कभी ये लोग pathogen को modify कर देते थे, and उस pathogen की disease causing ability जो होते, बिमार करने की शमता, वो power कम कर देते थे, उस pathogen को weak बना देते थे, तो ये लोग ने क्या किया, ये लोग ने या तो completely, या तो partially kill किया pathogen को, गरम करके, और फिर उस pathogen को body में inject किया जाता था as a vaccine, तो इसका फाइदा क्या, इससे क्या होएगा, एक बात बताओ, pathogen मरा हुआ है, मुझे बिमारी होगी नहीं, लेकिन उस pathogen के surface पे antigen present है, मेरी body, antigen को identify कर सकती है, और उस antigen के हिसाब से, मेरी immune system, B cells क्या बनाते हैं, antibodies बनाते हैं, एक बार अगर antibodies बन गई न, आपके immune system में, antibodies की memory रह जाती है, मतलब अगर next time, जिन्दा bacteria, जिन्दा virus, अगर अंदर आता है, तो उसके against, मेरे पास antibodies बनी हुई हैं, मुझे सिर्फ उनको release करना है, and infection को immediately fight कर सकता हूँ, समझ रहे हो, तो vaccine ने क्या किया, आपके immune system को train किया, ready बनाया, prepare किया for the infection, आपके immune system के पास, सारी guns आ चुकी है, AK-47 आ गया है, Maverick आ गया है, machine gun आ गया है, जैसे ही bacteria आता है, जैसे infection आता है, तिर्फ गोली मारनी है, antibodies छोडनी है, समझ रहा है, यह होता है vaccine, आपके immune system को train करता है, लेकिन एक छोटी सी problem है, यहाँ पे भी तकलीफ है, सुनो, कभी कभी ऐसा होता था न, there were chances of contracting the disease, in case of some person, कुछ लोग होते हैं, जिनकी immune system थोड़ी weak होती है, और उनके अगर अंदर, वो pathogen active हो गया, जो हमने partially killed pathogen अंदर डाला है, वो अगर active हो गया, तो उन लोगों को बिमारी हो सकती है, vaccine से बिमारी हो सकती है, polio के case में ऐसा बहुत बार होता भी था, काफी सारे लोग थे, जो vaccine के वजा से बिमार हो गया, उनको polio हो गया, दो बुन जिन्दगी के लेने गए थे, वही दो बुन ने जिन्दगी बरबाद कर दी, तो इसका solution क्या है, तो अब scientists लोग क्या कर रहे हैं, scientists try to artificially produce vaccine, vaccine को artificially बनाएंगे with the help of bio technology, कैसे देखो, चलो यह pathogen के surface पे क्या होता है, क्या होता है, antigen होता है, यह antigen, antigen एक टाइप का protein है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, अब यह protein कौन बनाता है, gene बनाता है, फॉर्स चाप्टर में हमने पढ़ा है, gene बनाता है protein, protein synthesis का पुरा process, transcription, translation, translocation, यह सब होता है, तो कहना है से यह जो antigen है, उसका gene इस pathogen के अंदर होगा, इस तरह से, हम क्या करेंगे, हम उस gene को cut करके, separate करेंगे, step number one, हमने क्या किया, gene is isolated from the pathogen, किस चीज का gene है, यह antigen का gene है, ठीक है, अब हमने यहां पे लिया, east cell, east क्या होता है, unicellular fungus, single-celled fungus, जिसको bread making में, alcohol production में यूज करते हैं, हमने उस gene को, east के DNA के साथ, merge कर दिया, combine कर दिया, तो अब आप बताओ, क्या यह east cell, antigen produce कर सकता है, बिलकुल कर सकता है, and इसी तरह से, scientist लोग, antigen को laboratory में बनाते हैं, pure antigen, तो अब हम क्या कर सकते हैं, now, the proteins which act as antigen, they are injected in the pure form, body के अंदर, हम सिर्फ antigen को inject करेंगे, instead of injecting the killed, और semi-killed pathogen, हमें अब pathogen inject करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ antigen को inject करेंगे, तो क्या होगा, मेरी immune system उसको identify करेगी, and उसके response में antibodies बनाएगी, समझ रहे हो, antibodies बन चुकी हैं, मेरी immune system active हो गई है, तो अब अगर actual bacteria आता है, infection आता है, मैं उसको fight कर सकता हूँ, समझ रहे हो, तो यहां पे क्या किया, these proteins, antigen, they will keep the person away from the disease, by keeping the immune system active, and thus, safer vaccines are produced, अब pathogen डालने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल clear होग यह बात, and एक और बात, यह जो vaccines है न, produced with the help of biotechnology, they are more thermostable, thermo मतलब temperature, जो पुराने vaccine होते थे, pathogen वाले, उनको एकदम cold storage में रखना पड़ता था, low temperature पे, लेकिन जो नए वाले vaccine है, modern vaccine, इनको हम room temperature पे भी रख सकते हैं, ठीक है, they are temperature stable, and they will remain active for longer duration, लंबे time तक चलते हैं, and एक आखरी बात, hepatitis and polio, इनके vaccine इस तरह से बनाए गए है, and और भी बहुत सारी बिमारियां है, जिनके vaccines इस तरह से, biotechnology से बनते हैं, तो I hope ये vaccination वाला part, एकदम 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 clear यहाँ पर हो चुका है, पक्का, चली तोड़ागी चलते हैं, तो यहाँ कुछ नया लाए हैं, हमारे बाबारन छोड़दास, edible vaccine, edible मतलब जिसको आप खा सकते हो, work on the production of edible vaccines is in progress, and potatoes are produced with the help of bio technology, ऐसा बटाटा बनाया है, ऐसा potato बनाया है, जिसको अगर आप खा लो, आपको क्या मिलेगा, immunity मिल जाएगा, आपको बिमारी नहीं होगी, यह क्या जादू है, यह क्या मजाक है, चलो बताता हूं, यह हमारा pathogen, pathogen के उपर antigen, and antigen बनाने वाला gene, उसके अंदर है, बराबर, step number one, हम उस gene को काट के, separate कर देंगे, isolate कर देंगे, तो क्या बोलनेगा, isolation of the desired gene, from the human pathogen, human pathogen मतलब क्या, ऐसा organism जो, humans को बिमार बनाता है, ठीक है, उसको हम human pathogen बोलेंगे, gene को काट करके बहार निकाल दिया, step number two, अब हम यहाँ पे एक virus लेते हैं, plant virus, ऐसा virus जो plant को infect करता है, हम क्या करेंगे, हमारा जो gene है न, उसको उस plant virus के अंदर डाल देंगे, and, virus का जो गंदा वाला gene से, जो बिमारी cause करता है, उस gene को हम कट करके, हटा देंगे, तो हमने virus को क्या किया, modify किया, नहीं समझा, antigen वाले gene को हमने, virus के DNA के साथ add कर दिया है, बस, virus को modify किया, इसको हम बोलेंगे, transgenic plant virus, transgenic मतलब modified, ठीक है, step number three, petri dish, petri dish के अंदर agar gel होता है, agar gel में nutrients होते हैं, इसको tissue culture के लिए use किया जाता है, lecture three में आपको बताया था, अब हमने potato का जो plant होता है, उसके जो leaf हैं, उसको cut करके, petri dish में रखा हुआ है, अब हम हमारे virus को, transgenic plant virus, उसको हम potato के leaf के उपर छोड़ देंगे, virus leaf को infect करेगा, परिक, एंड ये virus क्या करता है, ध्यान से सुनना, antigen वाला जो gene है न, virus उस gene को plant के DNA के साथ add कर देता है, I repeat, virus, antigen वाले gene को plant के DNA में डाल देता है, virus is like a postman, क्या करेगा virus, delivery करता है, बस, हमने gene को virus में डाला, virus ने उस gene को plant में डाल दिया, plant को modify कर दिया, तो step number 3 क्या बोलेंगे, virus infects the pieces of potato leaves, अब वो potato के leaf modify हो चुके हैं, and क्या हम tissue culture से पूरा plant grow कर सकते हैं, grow कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, entire plant is developed from the leaf pieces, containing the genes of human pathogen, पूरा plant हमने grow किया, उसके उपर potato भी आये, अब मुझे आप बात बताओ, क्या उस बटाटे के अंदर antigen बनेगा, हमने gene तो डाल दिया था ना plant में, तो अब potato के अंदर antigen बनेगा, and अगर मैं उस potato को खालूं, तो वो antigen मेरे अंदर जाएगा, मेरी immune system उसको identify करेगी, and antibodies बना देगी, समझ रहे हो, बटाटा खाओ, antibodies बन गए, antibodies बन गए, मतलब आपको immunity मिल गई, तो देखो last step, मैं हट जाता हूं, consumption of raw potatoes, ध्यान से सुनना, raw मतलब क्या कच्चा, raw potatoes will help to develop immunity, against that pathogen, सारे step समझ रहे हैं, एक और बार, antigen वाला gene isolate किया, gene को virus में डाला, virus ने उसको potato के leaf में डाला, tissue culture से पूरा plant उगाया, potato में antigen आया, हमने उसको खाया, मुझे मिली immunity, समझ रहे हो कहानी, इसको label करने के लिए exam में पूछा जाता है, तो इसके labeling आपको आने चाहिए, draw करने के लिए नहीं आएगा, ठीक, चलो, फिर कौन से कौन से बिमारी के लिए, ऐसे बटाटे बनाए गए हैं, देखो, potatoes will help against, bacteria like, E. coli, अब उसका पूरा नाम पढ़ लो, E. coli, and Vibrio cholerine, so, consumption of these raw potatoes, तच्चा पूटाटोस, will generate immunity against cholera, cholera कौन कौस करता है, Vibrio cholerine, and the disease caused due to E. coli, E. coli, diarrhea कौस करता है, जुलाब, E. coli is a जुलाब-causing bacteria, यह याद रखना, ठीक है, पेट गडबड करता है, तो इन दोनों के against, आपको मिलेगी, immunity by eating raw potatoes, लेकिन एक सवाल है यहाँ पे, raw ही क्यों खाना है, कच्चा ही क्यों खाना है, what will happen if these potatoes are cooked, उनको अगर मैं boil करू, उनको अगर मैं गरम करू, तो जो antigen होता है, वो break हो जाता है, वो जो protein है, वो high temperature पे, रहनी पाता, वो break हो जाएगा, अगर antigen ही नहीं है, तो कुछ मतलब ही नहीं बनता है potato का, इसलिए एक दिक्कत है, उसको आपको कच्चा खाना पड़ेगा, चीक है, simple, यहाँ तक सब कुछ समझ गया, चली थोड़ा आगे चलते हैं, चलो तो सारी खतरनाक वाली बाते हो गई, इसलिए डिफिकल्ट वाली हेवी बाते हो गई, तो कुछ हलका फलका पढ़ लेते हैं आपे, treatment, क्या बोला है, biotechnology is useful for the production of proteins, such as insulin, अब मुझे पता है, insulin एक हॉर्मोन है, insulin एक हॉर्मोन है, लेकिन chemically, insulin एक प्रोटीन भी है, in fact, बहुत सारे हॉर्मोन है बोडी में, जो क्या है, protein है, protein based hormones, चिक है, तो insulin क्या है, एक टाइप का protein है, और इसको किसके treatment में यूज किया जाता है, diabetes के treatment में यूज किया जाता है, हमें पता है, उसी तरह से, एक और हॉर्मोन होता है, somatotropin, और ये somatotropin भी क्या है, एक टाइप का protein है, नाम थोड़ा complicated लग रहा होगा, लेकिन 9th में हमने growth hormone बढ़ा है, human growth hormone, उसी का दूसरा नाम है somatotropin, और इसको हम dwarfism के treatment में यूज करते हैं, dwarfism क्या होता है, height बहुत कम होती है उन लोगों की, और उनको अगर somatotropin का injection दिया जाए, growth hormone का injection दिया जाए, तो उनकी height बढ़ेगी, simple, वैसे एक और protein होता है, blood clotting factor, factor number 8, इसको हम hemophilia बिमारी के treatment में यूज करते हैं, hemophilia में क्या होता है, उनका खून clot नहीं होता, मान लो कि यहाँ पर मैंने कट हो गया, कुछ लग गया, तो मेरा खून बहेगा, लेकिन after some time वो खून जम जाता है, clot हो जाता है, लेकिन जिनको hemophilia है न, उनका खून जमता नहीं है, अगर उनको कट हो गया, तो उनका खून बहते ही रहेगा, समझे रहेगा, blood clot नहीं होता है, तो उनको यह blood clotting factor दिया जाएगा, जिससे उनका खून जम जाएगा, और उनका bleeding stop हो जाएगा, ठीक है, hemophilia समझ गया, simple, फिर erythropoietin, pronunciation पे ध्यान देना, erythropoietin, इसको हम यूज करते हैं, anemia के treatment में, anemia में क्या होता है, आपका जो red blood cell है, RBC, उसका production कम हो जाता है, आपके body में red blood cell की quantity कम हो जाती है, तो यह erythropoietin से क्या होएगा, red blood cell का production बढ़ेगा, तो वाप इस quantity बढ़ने लगेगी, और आपका anemia कम हो जाएगा, symbol भाषा में, anemia मतलब खोन की कमी, किस की कमी, खोन की कमी, ठीक, फिर interleukin, यह भी एक tag का protein है, और इसको हम यूज करते हैं, cancer treatment में, देखो मुद्धा थोड़ा complicated है, लेकिन कोशिक करूँगा समझाने की, interleukin जब मैं body में inject करता हूँ, तो मेरे जो immune system के cells हैं, जो WBC हैं, वो activate हो जाते हैं, and वो WBC, cancer के जो गंदे वाले cells हैं, उनको attack करने लगते हैं, ठीक है, WBC आपके cancer cell को, धिरे धिरे attack कर रहे हैं, खतम कर रहे हैं, और आपका cancer, कम होने लगेगा, समझ रहे हो, तो ये सारे जो proteins हैं, वो biotechnology से हम बना सकते हैं, artificially बना सकते हैं, and उनको हम body में inject कर सकते हैं, to fight all of these diseases, symbol, चले थोड़ागे चलते हैं, तो बात करते हैं, interferon की, interferon क्या होते हैं, छोटे छोटे protein होते हैं, क्या होते हैं, छोटे छोटे proteins, interferon is a group of small sized protein molecules, that help to fight viral diseases, viral infection को fight करने में help करते हैं, कैसे, एक example देता हूँ, मान लो ये एक cell है, वाइरस ने cell पे attack किया, तो ये cell, interferons release करेगा, अपने आजू बाजू, interferon release करेगा, फिर ये interferon, बागी के cells को signal भेजेगा, कि वाइरस का infection आया है, हुआ है, खुद का defenses strong कर दो, एंड वैसे ही, interferon immune system को भी signal देगा, कि वाइरस का infection आया है, simple भाषा में, interferon क्या बोलेगा, भाई लोग, लपड़ा होने वाला है, खुद का defenses strong कर लो, खुद को prepare कर लो, fight करने के लिए, interferon एक signaling protein है, जो signals spread करता है, attack का, ठीक है, बात समझ में आ गई, एंड ये interferon हमारे blood में, naturally बनता है, हमारे cells produce करते हैं, this is produced in the blood, लेकिन मान लोग कोई patient है, जिसका infection बहुत बढ़ चुका है, एंड वो patient खुद fight नहीं कर पा रहा है, उसके पास interferon कम हो गया है, तो क्या हम बाहर से, interferon का injection दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं, तो यहाँ पर देखो, nowadays, with the help of biotechnology, transgenic E. coli, transgenic मतलब क्या, modified, modified E. coli are used for the production of interferon, same story, lecture 3 में जो मैंने आपको, insulin production की कहानी बताई थी, वही, human cell में से, interferon वाला gene, isolate करेंगे, उस gene को, Acericia coli के plasmid के साथ, add कर देंगे, merge कर देंगे, और फिर यह E. coli, मुझे क्या बना कर देगा, interferon बना कर देगा, और फिर वो interferon में, patient के अंदर, inject कर सकता हूँ, अगर यह story है, आपको नहीं समझ रही है, तो lecture 3 वाली कहानी देखना, बहुत ही simplify किया हुआ है वहाँ पे, ठीक है बच्चों, आज के दिन की आखरी पेशकाश, gene therapy, देखो क्या है, gene therapy is used, to treat genetic disorders, in somatic cell, तो पहले somatic cell क्या होता है, वो समझो, somatic cell मतलब body cell, liver का, kidney का, heart का, चमक का, lungs का, skin का, body में जितना cell है, except sperm and egg, sperm and egg को side में रखो, उनके अलावा जितना सब cell है, उसको हम क्या बोलते हैं, somatic cell, and उस somatic cell में, DNA होता है, DNA में gene होता है, मान लो के somatic cell की gene में गडबड हुई, gene में गडबड हो गई कुछ, तो मुझे बिमारी होगी, उस बिमारी को बोलते हैं, genetic disorder, and उस genetic disorder को हम treat कर सकते हैं, with the help of what, gene therapy, पढ़ो, gene therapy is used to treat genetic disorder in somatic cell, and it has become possible due to biotechnology, एक example लेते हैं, example के साथ मजा आएगा, देखो एक लिवर का बिमारी है, बिमारी का नाम है Phenylketonuria, Phenylketonuria, short में PICU, Phenylketonuria arises due to genetic defect, genetic defect मतलब gene में गडबड, in the hepatocyte, hepatocyte मतलब liver cell, simple भाषा में liver cell में, gene में गडबड हुआ, तो मुझे बिमारी हुआ, कौन सा बिमारी हुआ, Phenylketonuria, या, PICU, तो ये लोग ने क्या बोला है, it has become possible to treat that बिमारी, with gene therapy, and this is called as somatic cell gene therapy, किसी भी टाइप का explanation नहीं दिया है, क्या होता है, कैसा होता है, कूछ नहीं बोला, सीधा बोला, gene therapy करो, आपका बिमारी दूर हो जाएगा, लेकिन हम इसको ऐसे नहीं छोड़ सकते, हमें इसको थोड़ा और समझना है, because biology is beautiful, देखो, हमने क्या किया, मिरको बताओ, कि liver में जो hepatocyte है, hepatocyte की gene में गड़बड है, तो हमने क्या किया, किसी और का functional gene, ऐसा gene जो बराबर काम करता है, उसको हमने isolate किया, separate किया, ठीक है functional gene, फिर मैंने एक virus लिया, ऐसा virus जो मेरे liver के cells को infect कर सकता है, ठीक है, a virus which will infect my liver cell, and मैंने लिया एक hepatocyte liver cell, अब हम क्या करेंगे, हमारा जो functional gene है, जो काम करता है, उस gene को हम डालेंगे virus में, virus post में है ना, तो virus को हम, hepatocyte को infect करने देंगे, and वो virus क्या करेंगा, gene को hepatocyte के nucleus में भेज देंगा, इस तरह, अब मुझे एक बात बताओ, जो functional gene है, जो gene काम करता है, उसको हमने hepatocyte में डाल दिया, तो अब यह hepatocyte, liver cell, बराबर काम करने लगेगा, and मेरी, बिमारी दूर हो सकती है, इसको हम बोलते हैं gene therapy, ऐसे किया जाता है, जैसे edible vaccine में virus यूज करते थे, वैसे यहाँ पर भी virus यूज किया जाता है, postman की तरह, ठीक है बच्चों, बिल्कुल ग्लिया रहे हैं यहां तक, चलिए, लास्ट के थोड़े questions देख लेते हैं, question number one क्या बोल रहा है, transgenic raw potatoes, तच्चा potato, generate immunity against which disease, vibrio cholera, वो bacteria क्या cause करता है, cholera cause करता है, तो raw potato खाने से आपको, cholera के against immunity मिल रही है, सिंपल है ना, फिर match the following में पूछा, match the pair, interferon कहां पर यूज किया जाता है, viral infection, viral disease, factor 8, clotting factor जो था ना, वो कहां यूज किया जाता है, hemophilia में, somatostatin, growth hormone, dwarfness, dwarfism में यूज किया जाता है, interleukin, cancer के treatment में यूज किया जाता है, ठीक है, and इसी चीज़ को, इस तरह से correlation में भी पूछ सकते हैं, insulin used for diabetes, तो interleukin कहां यूज होगा, cancer में, erythropoetin को, हम anemia में यूज करते हैं, तो interferon को कहां यूज करेंगे, viral infection के लिए, and factor 8, blood clotting factor, वो hemophilia में यूज होता है, तो dwarfness के लिए क्या रहेगा, somatostatin, बहुत ही simple से questions, ऐसे पूछे जाते हैं, and ये तो आना ही चाहिए, objective में, ठीक है बच्चों, फिर एक बड़ा सा सवाल यहां पूछा है, explain the meaning of vaccination, तो यहां पर आपको पूरा, महाभारत रामायन, जो मैंने आपको बताया, उसका सार, उसका summary यहां लिखना है, and जो keywords है न, जो आपको याद रखने, वो मैंने yellow में highlight कर रखने हैं, कहानी बहुत है simple है, क्या होता है vaccine, antigen containing material, it is given, जिसने मुझे क्या मिलता है, permanent या फिर temporary immunity मिलती है, पूराने जमाने में क्या यूज होता था, completely या फिर partially killed pathogen inject करते थे, लेकिन उसका problem क्या था, chances था कि उससे बिमारी हो सकती है, तो अभी scientist लोग ने क्या किया, artificially produce किया vaccine, safe vaccine produced किया in the laboratory, gene was isolated from the pathogen, and उस gene से antigen produced किया, उस antigen को body में inject किया in the pure form, जिससे तुमारा immune system active रहेगा, अब pathogen को inject करने की ज़रूरत नहीं है, इस proteins will keep the person away from the disease, by keeping the immune system active, बहुत ही simple सा answer है, इसको अच्छे से एक बार read कर लो, रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, ज्याद कर लेना, ऐसा बड़ा सा question directly पूछते नहीं है, लेकिन इसको आप activity form में पूछ सकते हैं, आपको कहानी पता होने चाहिए, आपको keywords पता होने चाहिए, रटनी की ज़रूरत नहीं है, मैं repeat कर रहा हूं, comment में आपस मत पूछना, सर आएगा क्या, रटना मत, keywords याद रखना, चीक है, याद फिर ऐसा एक, give reason, याद फिर explain the following, nowadays safer vaccines are produced, तो इसका answer कहां से शुरू हो रहा है, traditionally vaccines were prepared with the help of pathogens, जिससे बिमारिया होती थी, तो अब क्या है, modern vaccines बनते हैं, जो safe है, वही answer, same चीज़ आपको यहाँ पी लिखनी है, ठीक है, vaccination के उपर based, यह पूछा जा सकता है, यह वाला पढ़ लेना अच्छे से, give reason, तो यहाँ होते हैं हमारी आज की कहानी समावत, I hope सारे points, सारे मुद्दे, सारी कहानी clear है, आपको feel आया पढ़ते वक्त, वीडियो अगर सच में अच्छा लगा, तो लाइक करना, शेयर करना, सबस्क्राइब कर देना, कोई doubt है, कुछ problem है, तो comment कर देना, and as usual, thank you very much for watching,